Hello friends, आज मैं आपके साथ degi chicken korma की recipe शेयर करूंगी और इसको बनाने में हम जिस सामान का यूज़ करेंगे वो सारे सामान आपको घर पर इजीली मिल जाएंगे, आपको कुछ भी बाज़ार से लाना नहीं पड़ेगा। अगर आप इस रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगी तो आपका chicken korma भी बिल्कुल देग स्टाइल बनकर तैयार होगा। तो आइए इस रेसिपी को देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने साढ़े सात सौ ग्राम चिकन लिया है। इसको मैंने बहुत अच्छी तरीके से धोकर साफ़ कर लिया है। साथ ही ये दो सौ ग्राम दही है, इसको हम फेंट लेंगे और फेंट कर अलग रखेंगे। इसका हम यूज़ कोरमे में करने वाले हैं। तीन मीडियम साइज़ की प्याज हैं, इसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। कोशिश करके प्याज को इक्वल चॉप करें, मोटी या पतली स्लाइसेस में ना काटें। अब हम chicken korma बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैं दो सर्विंग स्पून ऑयल ले लूँगी। मैं यहाँ पर chicken korma बनाने के लिए सरसों के तेल का यूज़ कर रही हूँ। आप इसको रिफाइंड में भी बना सकती हैं। पहले हम इस तेल को बहुत अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे और जब तेल बहुत अच्छी तरीके से गर्म हो जाए तो उसके बाद जो हमने प्याज काट कर रखी थी वो सारी प्याज हम इसमें डाल देंगे। तो प्याज को तेल में डालने के बाद उसको आपको लगातार चलाते रहना है। थोड़ी देर के लिए छोड़ दें, पर बीच बीच में आप उसको लगातार चलाती रहें। ऐसे करके आपको इस प्याज को बहुत अच्छी तरीके से ब्राउन कर लेना है। प्याज का कलर आप जितना अच्छा रखेंगी कोरमे का कलर उतना ही अच्छा आएगा। अगर आपकी प्याज का कलर बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएगा तो कोरमे का कलर भी डार्क हो जाएगा। तो कोशिश करके प्याज का कलर ज़्यादा डार्क ना करें, बस उसको हल्का ही ब्राउन करें। तो देखिए प्याज करीब करीब फ्राई होनी शुरू हो गई है। इसका कलर हम थोड़ा सा और चेंज करेंगे और जब ये बहुत अच्छी सी गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तो उसके बाद हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके सारी प्याज को निकाल लेंगे। तो देखिए प्याज का कलर बहुत अच्छा सा गोल्डन ब्राउन हो गया है। इस स्टेज पर हम इस प्याज को निकाल कर एक प्लेट में फैला देंगे और उसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब हम इसी ऑयल में korma बनाएंगे। वैसे तो korma में जो है तेल कुछ ज़्यादा होता है, पर मुझे मैं ज़्यादा तेल का यूज़ नहीं कर रही हूँ। तो मैंने इसी तेल में दो तेज़पत्ता, एक दालचीनी, एक बड़ी इलायची और तीन से चार मैंने छोटी इलायची को कूट कर इसमें डाल दिया है। अगर आप चाहें तो इसमें ऑयल थोड़ा सा और डाल सकती हैं। इन सभी गरम मसालों को हम बहुत अच्छी तरीके से भून लेंगे और फिर हम इसमें चिकन डाल देंगे। चिकन को भी हमें बहुत अच्छी तरीके से तलना है, क्योंकि तलने से ही chicken korma बहुत अच्छा बनता है। तो आप इसमें चिकन डाल दें और उसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। चिकन को हमें तब तक कुक करना है जब तक कि चिकन का कलर चेंज ना हो जाए और जो चिकन पानी छोड़े उसको सारे को हमें सुखा लेना है।
अगर हम इस स्टेप को फॉलो नहीं करेंगे तो korma हमारा बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। तो आप इस तरीके से चिकन को चलाते हुए तल लें और इसी टाइम पर हम इसमें दो चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अदरक लहसुन भी चिकन के साथ ही पक जाएगा। तो इसको आप लगातार चलाते हुए कुक कर लें। इस इससे चिकन की स्मेल निकल जाएगी और जब चिकन का कलर चेंज हो जाए उसके बाद ही हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो देखिए चिकन हमारा बहुत अच्छी तरीके से भुन चुका है। अब इसमें हम मसाले डालेंगे। तो हम इस korma में बहुत कम मसालों का यूज़ करेंगे। ये सारे मसाले आपको घर पर इजीली मिल जाएंगे। तो मैं इसमें बहुत थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालूंगी। तो आप इनमें को इसमें बहुत कम हल्दी पाउडर डालना है। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल दें और साथ ही दो से तीन चम्मच भर के आप इसमें धनिया डाल दें। अगर आपको korma का कलर बहुत अच्छा सा रेड करना है तो आप इसमें थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकती हैं। अब मैंने इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है और उसको मैं मिक्स कर लूँगी। और इन मसालों को हम बहुत अच्छी तरीके से भून लेंगे जब तक कि मसालों का कच्चापन दूर ना हो जाए और ये जो korma है इसमें से ऑयल रिलीज़ ना हो जाए। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर इस मसाले को बहुत अच्छी तरीके से भून लें। और जब इसमें से ऑयल रिलीज़ होने लगेगा उसके बाद ही हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। तो मैंने इसको बहुत अच्छी तरीके से पानी डालकर भून लिया है और देखिए korma में से ऑयल रिलीज़ होने लगा है और ये जो मसाला मैंने डाला था इसका भी कच्चापन दूर हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे दही। तो दही को पहले आप अच्छी तरीके से फेंट लें और फेंटने के बाद आप इसमें डाल दें। जब आप इसमें दही डालें तो गैस की फ्लेम को लो कर दें और दही डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर दें। इस स्टेज पर ये जो दही आपने डाली है ये पानी छोड़ेगी और ये जो korma है ये थोड़ा सा लिक्विड ही हो जाएगा। तो हमें थोड़ा सा korma को और पकाना है ताकि इसका पानी सूख जाए। तो इसको आप अब लो फ्लेम पर थोड़ी देर के लिए ऐसे ही पकने के लिए छोड़ दें। और जो हमने प्याज तल कर रखी थी उसको अब हम मिक्सी के ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और इसमें थोड़ा सा हम देग वाला टेस्ट लाने के लिए ये डेसिकेटेड कोकोनट डाल देंगे। तो दो चम्मच मैंने इसमें डेसिकेटेड कोकोनट डाल दिया है और एक छोटा सा जायफल का टुकड़ा है ये भी हम इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डालकर हम इसका पेस्ट बना लेंगे। तो जिस कटोरी में मैंने दही रखी थी उसी कटोरी में मैंने पानी लेकर इसमें डाल दिया है और इसको हम बहुत अच्छी तरीके से पीस लेंगे। इस korma में जायफल की खुशबू बहुत अच्छी आती है तो ये आप इसमें ज़रूर डालें। तो ये पेस्ट हमारा बनकर तैयार है और देखिए ये जो दही ने पानी छोड़ा था ये भी थोड़ा सा सूख गया है। अब हम इसी स्टेज पर ये जो हमने मसाला पीस कर रखा था ये डाल देंगे और इसको बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। साथ ही जार में थोड़ा सा पानी लेकर वो भी हम इसमें डाल देंगे।
और इसको हम थोड़ी देर तक ऐसे ही पकने देंगे। ये जो हमने मसाला डाला है इसी से कोरमे की ग्रेवी बनेगी और इसमें एक बहुत अच्छी सी खुशबू और टेस्ट आ जाएगा। तो देखिए मैंने मसाला इसमें डाल दिया है। अब मैं इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही पकने दूंगी। करीब तीन से चार मिनट तक हम इस कोरमे को इसी तरीके से लो फ्लेम पर पकने देंगे। आप इसकी फ्लेम को हाई ना रखें। फ्लेम हाई करने से इसका जो ये सारा ऊपर ग्रेवी के ऊपर जो ऑयल आया है ये सारा उड़ जाएगा। तो इसलिए लो फ्लेम पर इसको आप कुछ देर के लिए ऐसे ही पकने दें। और उसके बाद हम इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालेंगे और वो है ये शान का korma मसाला। हमें सिर्फ इसमें एक चम्मच ही इस कोरमे मसाले का डालना है और इसी से इसमें देग वाला टेस्ट आ जाएगा। तो मैंने एक चम्मच भर के इसमें korma मसाला डाल दिया है। साथ ही बहुत थोड़ा सा मैं इसमें गरम मसाला डालूंगी और इसको हम मिक्स करके सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए और पका लेंगे और फिर हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तो मैंने दोनों चीज़ को मिक्स कर लिया है और उसको मैंने दो से तीन मिनट के लिए पका लिया है और अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और ये हमारा मज़ेदार सा chicken korma बनकर तैयार है। तो आप भी सिंपल सी chicken korma की रेसिपी को बना सकते हैं और बनाने के बाद अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इंजॉय करके बताइएगा कि आपका chicken korma कैसा बना है। अगर आपको ये रेसिपी बनाने के बाद ज़रा भी पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा और अगर आप मेरे चैनल को पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे एक और नई मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।